हेलो फ्रेंट्स आपका हमारी चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज की वीडियो में मैं आपको रूखे बेजान बालों को एकदम शाइनी और बहुत ही घना बनाने का तरीका बताने वाली हूं बहुत से लोग हैं जिनके बाल बिल्कुल रूखे बेजान होते हैं और कितने दो बार के इस्तिमाल से ही आपके बाल बहुत ही शायनी हो जाएंगे लेकिन फ्रेंट्स वीडिश्रू करने से पहले मैं आपको एक प्रूटर को अरम बताना चाहती हूं यह है अवर्टिन कंपनी का मेंस्ट्रूल का इसको पीरिट्स के टाइम पर पैड की जगर इस कर लेते हैं पूरे टैनियर के लिए फ्री हो जाएंगे सिल्कॉन का बना हुआ कप होता है इसके खाश बात यह है कि इसके कोई इंफेक्शन नहीं होता है और दाग धबा लगने की कोई टैंसर नहीं होती है जो की पैड में बहुत ही नॉर्मल बात होती है और पैड से कई इसके बाता है यह बिल्कुल सेफ है बहुत अच्छी से प्रोटेक्शन देता है तो यह आपको जरूर्ण यूज करना चाहिए आज कल 70% लेडी जिसका यूज करने लगी है तो आप भी इसका यूज कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो तो इसके लिए सबसे पहले तो हमें चाहिए होगा नीबू कर रस तो आपको एक चमश लेना है नीबू कर रस जो इसमें बिटमिन सी पाया जाता है तता इसमें कुछ ऐसे ऐसे अमल पाया जाते हैं जो बालों को शाइनी बनाते हैं और खास बात यह बालों को जड़ों से मजबूत बनाने में मदद करते हैं बहुत इफेक्टिव होता है नीबू कर रस अगर आपके बालों में डेंडरॉफ है तो भी आप इसका यूज कर सकते हैं कही तरह से यूसफल है लाग दायक होता है तो यहाँ पर हमने एक चमश नीबू कर रस लिया है अब आपको इसमें जो मैन चीज है व बहुत फायरे मंद होता है तो इसे बाल जो है इंग्दम शाइनी हो जाएंगे सॉफ्ट हो जाएंगे तो आपको यहाँ पर एक चमश ही रेना है आपको जैतुन का तेल यानिकी फिगारो ऑईल है इसको आप अच्छी से मिक्स कर लें दोनों को अगर आपके पास यह और न बन करके तयार हुआ है जो मिश्टन इसको आपको अपने बालों पर लगाना है तो इसको लगाने के लिए कुछ बातों को आपको ध्यान लगना है आप जिस दिन शैंपू करें उसके आपको एक दिन पहले यानिकी रात को सोने से पहले लगाना है जैसे आपने रात को लग रात के लिए चोड़ में दो बार में आख ने लगेगा आपके बाल रेश्मी हो जाएगे साइन आ जाएगी सौफ्ट हो जाएगे बहुत उखरआ करके देखेगा तो फ्रेट कैसे लग आपको पीडियो पसंद आब आएगा लाइक श्यार चाहल और करेंगे सबस्क्राइब मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबा आ चेक्ट यार